डाउनलोड करें प्लेइ स्टोर से राधिकर टिटोरियल्स का एप जहां पर आप सिलाई से जुड़ी हर एक चीज़ सीख सकते हैं आज मैं आपको फ्रेंच कर्व से आर्म होल की कटिंग करना बता रही हूँ जिससे आप आसानी से और गुलाई से आर्म होल की कटिंग कर सकते हैं जैसे आप लोगों में से कई लोगों ने मुझे बताया है कि उनके आर्म होल में गुलाई नहीं आती है तो आप इसको यूज करेंगे तो आसानी से और परफेक्ट बना सकते हैं तो चलिए है कटिंग करेंगे। तो मैं आपको आज बता देती हूं कि इसको आपको यूज केय से कर ना है। जैसे आपका आर्मोल सईसे बन जाएगा। तो जैसे आप बलाउज की कटिंग करते हैं वैसे ही आपको निशां लगा लेना है। उसके बाद फिर हम आर्मोल की कटिंग करेंगे तो यहाँ पर पहले लगाना है आपको सूल्डर का निशान जितना भी आपका सूल्डर आता है उसका निशान लगा लीजिए जैसे ग्यारा आया तो हमने साड़े पांच लगा दिया और यह ले लिया मारजन का अब यहां पर आपको आर्मोल की लंबाई रखना है जितने भी आती है उथना निशान अपको यह प्रिंच कर रोठाना है और इससे मिलाकर रखना है आर्मोल की साइस से आपको इस तरहे रखना है तो इसमें भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि आप पहले आंगे की गुलाई दे रहे हैं या पीछे की गुलाई क्योंकि पीछे की गुलाई होती है वो कम होती है और आंगे की गहराई होती है वो थोड़ी जादा होती है तो उसी के हिसाब से आपको इसको रखना है तो जैसे पेहले हम पीछे की गुलाई दे देते हैं, ठीक है? तो इसमें आपको द्यां देना है ekि आपको पॉइंट है एक कम गहराई के लिए है तो यहां पर हमने सारे गहराई को छोड़ दिया इस पॉइंट से गहराई को आंगे निकाल दिया और कम गहराई को यहां पे रख दिया है जब आपको कम गहराई देना है तब इस पॉइंट को ध्यान रखना है और इस तरह मिलाते हुए यहां से मिला देना है ठीक है अब आपको ज़्यादा गहराई देना है आंगे की साइट तो आपको क्या करना है थोड़ा से इस तरहें खिसकाना है इसको अब यहाँ पे ज़्यादा गहराई देंगे तो यह हो जाती है आंगे की गहराई बस इतना ही आपको इसमें याद रखना है कि इसके जो पॉ तो देखिए जैसे कि मैं आपको नॉर्मली बताती हूं कि इस निशान से आप पीछे का लगाएंगे निशान तो ये 1.5 इंच पर आता है और आंगी का जो निशान होता है वो एक इंच का रहता है तो इस तरह इसका निशान है एक इंच पर आया और जैसे कि मैं आपको हर वी और आंगी का निसान एक इंच पर आया तो ऐसे ही आप इंची टेप से भी नापकर लगा सकते हैं क्योंकि हर किसी के पास फ्रेंच कर्ब नहीं होता है इसलिए मैं आपको हर वीडियो में इंची टेप से ही नापना बताती हूं बस आपको थोड़ी सी गुलाई देना है और आ इंचान लगाना है है जैसे घुलाई का लगा पर इदंशेक लगा दिया अब इसको सीधा करना हैं तो इसमें आपको देखना है कि आपको कितना गुलाई भाई रखना है तो इस तरह रखेंगे और इसको मिला देंगे इस पॉइंट से रखा तो इससे आती है कम गुलाई आप जादा गुलाई देना है तो इस तरह खिसका हिए और इसमें जादा गुलाई कर दीजिए बस इतना ही इसमें फर्क किया जाता है इस तरह आपकी बिलाउज की कटिंग हो जाएगी और आप बिना करव की बना रहे हैं तो आप जानते ही हैं कि आपको बस थोड़ा सा हाथ समाला है और गुलाई से लगा देना है जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे आप अच्छे से बना सकते हैं तो आप थोड़ा सा न्यूज लाइक जरूर कर दीजिए और मैं आपको बता देती हूँ एक बीडियो में मैंने आपको बोड़ी से ना पलेकर आस्तिन की कटिंग करना और आर्मल की कटिंग करना बताया है अगर आप परफेक्ट सीखना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे मिल जाएगी या फिर आ रादिके टिटोरियल्स चैनल को सर्ज करके भी देख सकते हैं तो बनाइए ट्राइ कीजिए थैंक्यू धन्य बाद डाउनलोड करें प्ले स्टोर से रादिके टिटोरियल्स का एप जहां पर आप स्लाई से जुड़ी हर एक चीज़ सीख सकते हैं